आज का मेरा टॉपिक है कि हाउ इंस्पिरेशन और मोटिवेशन एफेक्ट्स आर डिफ्रेंट फेजेस अफ लाइफ एज भी आल नो मनुष एक सामाजिक प्राणी है इसलिए जरूरी होता है कि हो समाज के मापदन रूपे पारामीटर पर ख़रा ہ frente आज कल के practical जमाने में समाज उसी की इज्जत करता है जिसनने अपने कारेशेतर में कुछ नाम कमा लिया हो अपने अपने फील्ड में, इट में भी प्रोफेशनल्स लाइक सीए, लॉयर्स, डॉक्टर्स या सर्विसमेन वो आर मैनेजर्स, वीपी, सीओ इंट टॉप नॉच कंपनी एक्सेक्टर एक्सेक्टर अचीवर्स आर अलवेज लुट अप्टो और कुछ भी अचीव करने के लिए, हमें जरूरी होता है एक सही प्रोफसाहन की प्रोफसाहन का सिलसिला बच्पन से ही शुरू हो जाता है वो दिया तो पॉजिटिव अप्रोच के साथ जाता है लेकिन अगर उसको सही तरीके से हैंडल नहीं किया गया तो वो हमारे बेसिक नेचर या बिहेवियर में आ जाता है मैं एक एक्जामपल दे के समझाने की कोशिश करती हूँ प्रोफसाहन बच्पन से दिया जाता है इंसेंटिव के रूप में जैसे कि बच्चे की तारीफ करना उसको ये एहसास दिलाना कि किसी से भी गुड बॉय या गुड गर्ल की उपादी मिलना उसकी जीवन की सबसे बड़ी उपलबती है एक प्यार भरी निगाह, एक स्माइल, एक अफेक्शनेट टच ये सब मोटिवेशन होता है इस बच्चे के लिए कि वो बच्चे आपकी बात को सुलें, आपकी बात को मानें थोड़ा बड़े होने पर ये अप्रोच थोड़ा मटेरलिस्टिक हो जाता है that is enough, कभी चॉकलेट, कभी कोई वीडियो गेम, कभी कुछ अगर आप क्लास में फर्स्ट आओगे, तो आपको एक नई ड्रेस मिलेगी, आपको वाच मिलेगी ये सारा सिलसिला चलता रहता है, जब तक की स्कूल लाइफ चलती है जब हम कॉलेज में आते हैं, तो ये जो मोटिवेशनल फैक्टर है, ये ड्रास्टिकली चेंज हो जाता है हम इसको एक ultimate destination या ambition बनाने के लिए यूज करने लगते हैं हम बच्चे को हर उस आसपास के well settled या successful इंसान का example देने लगते हैं कि अगर आप मेहनत करोगे तो आप ऐसे बन जाओगे वरना you will be failed तो सारा ये सिलसिला स्कूल से college लाइफ तक चलता है फर्क सिर्फ होता है examples का incentives का अगर आपने अच्छा काम किया तो आप कोई नाम मिलेगा और अगर आपने नहीं किया तो आपकी pocket money reduce हो जाएगी what I personally feel यह personally मेरा lookout है कि यह सब चीजे चेंज तब होती है जब हम माता पिता की छाओं से निकल कर independent होते हैं जब हम step करते हैं एक professional life में जहांपर हमको protect करने के लिए हमारे parents नहीं होते हैं आप office में आते हो आपका boss रहता है जिसे आपकी productivity क्या है उससे मतलब रहता है आपके colleagues आपके competitor हो जाते हैं और आप अपने आपको एक नई दुनिया में feel करते हो यह actually वो time रहता है जब आपको inspiration और motivation की ज़रूरत पढ़ती है these few days can make or finish you and your career तो यही office का माहौल जो है आपके लिए inspiration और motivation का काम करता है अगर यह अच्छा है तो आप successful हो जाते हो और अगर आप successful हो जाते हो तो आप office के प्रती और जाता committed हो जाते हो because everybody works for money nobody works for charity but यहाँ पर incentive money नहीं होता because you are paid for what you work यहाँ पर incentive होता है working atmosphere, working environment और आपने जो अच्छे काम किया है उसके लिए awards या rewards तो यह सारे factors जो है आपको help करते हैं कि आप और grow करिये और यह सारी non-monetary incentives होते हैं जिनको आपको एक positive way में लेना होता है अगर आप इन सारे incentives को positive approach के साथ लेंगे तो आप उसी positive approach के साथ उसको अपने seniors को दे सकेंगे it's not one way, it's always two way तो इसी लिए मैं कहना चाहती हूँ कि हमेशा हमें एक जो environment है और जो atmosphere है इसको inspiration और motivation की तरह लेना चाहिए और इसी के साथ मैं अपना जो topic है इसको close करती हूँ कि अपने गमों की नुमाईश न कर, अपने नसीब की आजमाईश न कर जो तेरा है वो तेरे दर पे आएगा, रोज रोज उसे पाने की ख्वाईश न कर Thank you